स्टूडेंट्स, आज हम स्टडी कर रहे हैं topic mode of transfer. Mode of transfer का मतलब क्या होता है? जब डाटा को कंप्यूटर में एक जगह से दूसरी जगह पे ट्रांसफ़र करना होता है तो उसके लिए हम मोड ऑफ ट्रांसफ़र का यूज़ करते हैं। कंप्यूटर में जो डाटा ट्रांसफ़र होता है वो तीन तरीके से किया जाता है। एक तो प्रोग्राम कंट्रोल इनपुट आउटपुट होती है, एक इंटरप्ट इनिशिएटेड इनपुट आउटपुट होती है और एक डायरेक्ट मेमोरी एक्सेस होता है। जब हम प्रोग्राम कंट्रोल इनपुट आउटपुट करते हैं तो हमें पता है कि जो इनपुट आउटपुट डिवाइसेस होते हैं वो डाटा का ट्रांसफ़र करना चाहते हैं। जब भी इनपुट आउटपुट डिवाइसेस डाटा का ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो उन्हें बीच में एक इंटरफेस चाहिए होता है। इंटरफेस एक मीडियम होता है जो डाटा का क्या करता है, ट्रांसफ़र करता है। जब हम डाटा का ट्रांसफ़र करते हैं तो डाटा एक पर्टिकुलर एड्रेस के अकॉर्डिंग मेमोरी में से क्या होता है, बाहर आता है। Initially input output devices data transfer करना चाहते हैं तो डाटा को इनपुट आउटपुट बस पे भेजा जाता है। इंटरफेस के पास एक एड्रेस डिकोडर होता है जो एड्रेस को डिकोड करके उन्हें पार्ट्स में करता है, कन्वर्ट कर देता है। हमारे पास इंटरफेस के पास एक स्टेटस रजिस्टर होता है। स्टेटस रजिस्टर एक फ्लैग बिट चेक करता है। फ्लैग बिट ये डिसाइड करती है कि डाटा रजिस्टर जो है वो डाटा ट्रांसफ़र करने के लिए तैयार भी है या नहीं है। अगर वो तैयार है तो डाटा ट्रांसफ़र हो जाता है, अगर वो तैयार नहीं है तो डाटा का ट्रांसफ़र पॉसिबल नहीं होता है। जैसा कि फिगर में शो किया गया है कि इनपुट आउटपुट डिवाइसेस है, जब डाटा को ट्रांसफ़र करना चाह रहे हैं तो इनपुट आउटपुट इंटरफेस के पास एक एड्रेस डिकोडर होता है जो एक पर्टिकुलर एड्रेस के अकॉर्डिंग डाटा को बाहर निकालता है। डाटा हमेशा डाटा रजिस्टर में कॉपी होता है। स्टेटस रजिस्टर सीपीयू से ये चेक करता है कि सीपीयू डाटा ट्रांसफ़र के लिए तैयार है या नहीं है। अगर सीपीयू तैयार है तो हम एक पर्टिकुलर एड्रेस के अकॉर्डिंग डाटा का ट्रांसफ़र कर देते हैं, चाहे वो रीड ऑपरेशन परफॉर्म करे चाहे वो राइट ऑपरेशन परफॉर्म करे, लेकिन अगर वो तैयार नहीं है तो डाटा का ट्रांसफ़र नहीं होगा। इस चीज़ को हम एक फ्लिप फ्लॉप से स्टडी करते हैं। पहले हमने रीड किया स्टेटस रजिस्टर को, चेक करते हैं फ्लैग बिट को। फ्लैग बिट अगर वन है तो then data will be transfer, otherwise दोबारा हम क्या करेंगे, स्टेटस रजिस्टर को चेक करेंगे, फिर रीड करेंगे डाटा रजिस्टर को, फिर ट्रांसफ़र करते डाटा को मेमोरी के अंदर। जब ऑपरेशन कंप्लीट हो जाता है तो काम खत्म, नहीं तो हम क्या करते हैं, दोबारा स्टार्ट करते हैं फर्स्ट प्रोग्राम के साथ। एक हमारा इंटरप्ट इनिशिएटेड इनपुट आउटपुट होता है। जब हमें क्या करना होता है, इंटरप्ट को इनिशिएट करवाना होता है। जब एक प्रोग्राम के एग्जीक्यूशन से पहले आप इंटरप्ट को इनिशिएट कराते हैं तो उसे इंटरप्ट इनिशिएटेड इनपुट आउटपुट बोलते हैं। इंटरप्ट दो तरह का होता है, एक तो वेक्टर इंटरप्ट होता है और एक प्रायोरिटी इंटरप्ट होता है। जब हमारे पास एक के बाद एक के बाद एक इंटरप्ट एग्जीक्यूट होता है तो वेक्टर इंटरप्ट होता है। जब इंटरप्ट के अंदर हम प्रेफरेंस दे देते हैं तो वो हमारा प्रायोरिटी इंटरप्ट होता है। डीएमए क्या होता है? डीएमए का मतलब होता है डायरेक्ट मेमोरी एक्सेस। अगर आप क्या करते हो, सीपीयू के काम को कम करना चाहते हो तो हम एक अलग से प्रोसेसर इनिशिएट करा देते हैं। उस प्रोसेसर को हम डीएमए बोलते हैं। डीएमए का मतलब होता है डायरेक्ट मेमोरी एक्सेस। जब भी हम डाटा ट्रांसफ़र करना चाहते हैं डीएमए के साथ तो हमारे पास इनपुट आउटपुट डिवाइसेस होते हैं जो रिक्वेस्ट करते हैं डाटा ट्रांसफ़र की। जब डाटा ट्रांसफ़र हमारा कंप्लीट हो जाएगा तो डाटा ट्रांसफ़र रीड होना बंद हो जाएगा। अगर बस ग्रांट ज़ीरो है तो डाटा ट्रांसफ़र सीपीयू करता है, अगर बस ग्रांट वन है तो ट्रांसफ़र कौन करता है, डीएमए करता है। अगर बस ग्रांट वन है तो हम इनपुट आउटपुट के प्रोसेस करते हैं डाटा के अकॉर्डिंग। डाटा एक पर्टिकुलर एड्रेस के अकॉर्डिंग क्या होता है, जनरेट होता है।
जो भी इनपुट आउटपुट डिवाइसेस होते हैं वो पहले डीएमए की रिक्वेस्ट करते हैं, फिर डीएमए की क्या आती है, एक्नॉलेजमेंट आती है। क्या आती है? Acknowledgement. CPU bus request provide करता है, उसके अकॉर्डिंग हमें क्या मिलती है? बस ग्रांट मिलती है। बस ग्रांट अगर वन है तो काम डीएमए करेगा, बस ग्रांट अगर ज़ीरो है तो काम कौन करेगा? सीपीयू करेगा। देखो अगर बस ग्रांट ज़ीरो है तो सीपीयू मेमोरी और इनपुट आउटपुट डिवाइसेस के बीच में कम्युनिकेशन होता है। अगर बस ग्रांट वन है तो डीएमए मेमोरी और इनपुट आउटपुट डिवाइसेस के बीच में क्या होता है? कम्युनिकेशन होता है। इसे हम क्या बोलते हैं? डीएमए वर्किंग बोलते हैं। अगर आपको कोई भी टॉपिक समझ में नहीं आता है तो आप मुझे इससे क्वेरीज ले सकते हैं। मेरे पे व्हाट्सअप कीजिए, मेरे नंबर पे व्हाट्सअप कीजिए nine seven two nine three one four six two five. Thank you.